सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएँ आयोजित कर रहे हैं, जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपकी मेमोरी बहुत ज़्यादा वीक है? आप चीज़ों को भूल जाते हैं, आप ध्यान लगाना चाहते हैं बट आप ध्यान नहीं लगा पाते हैं, या फिर आपको यौन संबंधित कोई रोग है, कोई समस्या है, आप अपने कंसंट्रेशन को बढ़ाना चाहते हैं और आपको दिक्कतें आ रही हैं कि आपकी जो नी जॉइंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट हैं, आपकी हिप मसल्स बहुत ज़्यादा टाइट हैं, आप किसी ध्यानात्मक आसन का अभ्यास करना चाहते हैं, या फिर आप अपनी कुंडलिनी को जागृत करना चाहते हैं, आप किसी ऐसे आसन के बारे में सर्च कर रहे हैं, देख रहे हैं कि आपकी कुंडलिनी जागृत हो जाए, आपका कंसंट्रेशन इंप्रूव हो जाए। तो आज के इस अभ्यास में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में जो कि हेल्प करेगा आपकी इन सारी समस्याओं को दूर करने में। साथ ही साथ इस आसन के और भी कई लाभ हैं जो कि हम आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान बताएंगे। तो दोस्तों, मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, अपने सिद्धासन accomplished pose के अभ्यास को शुरू करने से पहले हम लोग अपने इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, ये आसन जो है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा आपको लाभ देता है। साथ ही साथ इसकी कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशन है जो आपको जान लेनी है, क्योंकि इस आसन के अभ्यास में आपके नी जॉइंट्स और एंकल जॉइंट्स पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ने वाला है। स्पेशली आपके नी जॉइंट्स पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है। तो अगर आपको नी जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, ठीक है, या फिर आपको एंकल जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, या फिर आपको अर्थराइटिस की समस्या है, घुटनों में बहुत ज़्यादा पेन रहता है, तो आपको इस आसन के अभ्यास को नहीं करना है। साथ ही साथ अगर आपको लोअर बैक से रिलेटेड भी कोई इंजरी है, बहुत ज़्यादा दर्द रहता है आपको, आपकी कमर में कोई सीवियर इंजरी है, तो भी आप इस आसन के अभ्यास को अवॉइड करें। तो ये थी इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस। चलिए अब चलते हैं हम इस आसन के अभ्यास की ओर। तो सबसे पहले इस आसन का जो नाम है उसको समझ लेते हैं, सिद्ध आसन। तो ये आसन क्या करता है कि आपको सिद्ध करता है, आपको बहुत सारी सिद्धियां मिलती हैं इस आसन के अभ्यास से। और ये आसन एक मेडिटेटिव यानी कि ध्यानात्मक आसन है। आपको ध्यान करने के लिए, आपके कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करने के लिए और साथ ही साथ आपकी जो प्राणिक एनर्जी है उसको ऊपर उठाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है। तो क्योंकि आपका कंसंट्रेशन तभी इंप्रूव होगा जब आपकी एनर्जी ऊपर की तरफ उठेगी। तो जो योगीज हैं जो योग करने वाले लोग हैं, जो ध्यान करते हैं, वो सिद्धासन की प्रैक्टिस करके अपनी एनर्जी को ऊपर की तरफ उठाते हैं, अपनी प्राण वायु को, प्राणिक एनर्जी को ऊपर की तरफ उठाते हैं। और ये इस आसन की सबसे अच्छी बात है कि आप इस आसन के अभ्यास से अपनी एनर्जी को ऊपर उठा सकते हैं और आपकी कुंडलिनी जागरण, अगर आपको अपनी कुंडलिनी जागृत करनी है, अपनी कुंडलिनी पर काम करना है, तो उसके लिए ये एक बेस्ट आसन है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आपको इस आसन के अभ्यास को करना है। तो सबसे पहले आप इस आसन के अभ्यास के लिए अपने दोनों पैरों को सामने की तरफ सीधा कर दीजिए, ठीक है। तो इस आसन में सबसे जरूरी है आपकी पैरों की पोजीशन। तो सबसे पहले मैं आपको पैरों की पोजीशन एक्सप्लेन कर देता हूं कि किस तरीके से आपको इस आसन के अभ्यास में अपने पैरों की पोजीशन लेनी है, ठीक है। तो अपने दोनों पैरों को आप थोड़ा सा खोल दीजिए, ठीक है। और दोनों पैरों को खोलने के बाद पहले हम राइट लेग से पोजीशन लेंगे, उसके बाद लेफ्ट लेग से। तो हमें क्या करना है, अपने दाएं पैर को अपने घुटने से बेंड करना है और आपकी जो राइट हील है, जो दाएं पैर की एड़ी है, उसको आपको अपने पेल्विस के नीचे, तो आपका जो पेल्विस रीजन है और आपकी जो एनस है, उन दोनों के बीच में जो गैप है, यानी कि जो आपका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है और आपकी जो एनस है उसके बीच में जो गैप रहता है, वहां आपको अपनी एड़ी को रख लेना है, यहाँ पर इस तरीके से। तो जब आप अपनी एड़ी को अपने रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और आपके मूलाधार चक्र, आपका जो एनस है वो आपका मूलाधार चक्र है, वहां पे आप रख लेते हैं। तो मूलाधार चक्र का काम क्या होता है कि वो बेस है, आपकी कुंडलिनी को जागृत करने में मूलाधार बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो जैसे ही आप इसको एड़ी को अपने मूलाधार चक्र और आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, आपके जो पेल्विस रीजन है उसके बिल्कुल बीच में आप रखते हैं, तो आप अपने मूलाधार चक्र को फील कर पाते हैं। मूलाधार चक्र जो है वो हेल्प करता है आपकी एनर्जी को ऊपर की तरफ उठाने में और साथ ही साथ हेल्प करता है आपकी एनर्जी को ऊपर उठाने में और आपकी कुंडलिनी को जागृत करने में। तो ये हमने अपने दाएं पैर की पोजीशन ले ली है सिद्धासन के लिए, ठीक है। अब अपने बाएं पैर से पोजीशन लेनी, तो देखते हैं कि बाएं पैर से आपको किस तरीके से पोजीशन लेनी है। आपको अपने बाएं पैर को बैंड करना है अपने घुटने से, ठीक है। अब आपको आपकी जो बाएं पैर की एड़ी है उसको आपको अपने पेल्विस रीजन के ऊपर, ठीक है, तो आपका जो पेल्विस रीजन है, आपका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, वो आपकी दाएं पैर की एड़ी के ऊपर है। अब आपको आपकी बाएं पैर की एड़ी को रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के ऊपर रख देना है। तो आपका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो आपकी दोनों पैर की एड़ियों के बीच में आ जाएगा इस तरीके से। तो as a beginner first one आप इस तरीके से इस आसन की पोजीशन ले सकते हैं। अभी फुल पोजीशन नहीं है, स्टार्टिंग में अगर आप इस आसन का अभ्यास कर रहे हैं तो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो जो आपकी बाएं पैर की एड़ी है वो आपके पेल्विस रीजन के ऊपर आ गई है और आपके पेल्विस रीजन के जस्ट ऊपर आपकी नेवल के नीचे जो पॉइंट है वो वहाँ होता है आपका स्वाधिष्ठान चक्र। तो स्वाधिष्ठान चक्र क्या करता है, आपकी एनर्जी को आपकी बॉडी के अंदर सर्कुलेट करता है। तो आपका जो मूलाधार चक्र है वो एनर्जी को ऊपर की तरफ उठाता है, आपका स्वाधिष्ठान चक्र भी यहाँ पर एक्टिवेट होता है जो आपकी एनर्जी को आपकी बॉडी के अंदर सर्कुलेट करता है। ठीक है, आप चलते हैं इस आसन के अभ्यास में आगे की तरफ। अगली क्या पोजीशन होगी कि आपकी जो यहाँ पर आपकी जो काफ मसल और आपकी थाई मसल है, इसके बीच में हमें अपने टोज को फिट करना है। ठीक है, तो यहाँ हम क्या करेंगे, थोड़ा सा अपने हिप को ऊपर उठाते हुए बॉडी को एडजस्ट करते हुए थोड़ा सा गैप बनाएंगे और आपके जो पैर के अंगूठे और उंगलियां हैं बाएं पैर के, उसको अपनी काफ मसल और थाई मसल्स के बीच में, बट ध्यान रहे आपका जो पेल्विस रीजन है वो आपकी दोनों एड़ियों के बीच में रहेगा। ठीक है, यहाँ पर तो ये इस आसन की सेकंड चॉइस है। फर्स्ट वन आप बिना इसको अंदर रखे ऊपर रख के प्रैक्टिस कर सकते हैं स्टार्टिंग में। सेकंड, जब धीरे धीरे आपकी मसल्स जो है स्ट्रेच होती हैं, आपकी नीज की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, तो आप इस तरीके से यहाँ पर रख सकते हैं अंदर की तरफ। थर्ड में आपको क्या करना है कि अब आपकी जो काफ मसल और थाई मसल, आपका जो बायां पैर है लेफ्ट लेग की काफ मसल थाई मसल्स के बीच में जो स्पेस है वहां पर आप काफ़ी अच्छे से टाइट होगा, वहां पर थोड़ा सा आपको अपना हैंड इनसाइड करके आपको अपने दाएं पैर के अंगूठों और उंगलियों को पकड़ के, ठीक है ना, धीरे धीरे ट्राई करना है उनको अपनी काफ मसल और थाई मसल्स के बीच में लाने का, इस तरीके से यहाँ पर। ठीक है, और आपका जो दोनों हील हैं उनके बीच में आपका पेल्विस रीजन यानी कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रहेंगे। ठीक है, तो ये आपकी हो जाती है सिद्धासन की पोजीशन। इस तरीके से आपको अपने दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रख के अपनी कमर को सीधा रख के बैठ सकते हैं और आप अच्छे से फील कर पा रहे होंगे कि आपका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, आपका जो पेल्विस रीजन है, वो आपकी दोनों पैर की एड़ियों के बीच में प्रेस होता है। बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं होगा, थोड़ा सा प्रेस होता है। तो ये जो आसन है हेल्प करता है आपकी बॉडी में हीट को क्रिएट करने में। तो जब आप सिद्धासन का अभ्यास करते हैं, एक दो तीन मिनट नहीं, अगर आप जब इस सिद्धासन के अभ्यास को आप अच्छे से करने लगते हैं तो आप जब 10 से 15 मिनट तक सिद्धासन में बैठते हैं तो आप अपने आप फील करेंगे कि आपकी जो लोअर बॉडी है उसमें बहुत ज़्यादा हीट हो गई है, आपको बर्निंग सेंसेशन फील होगा, क्योंकि जो एनर्जी है वो कलेक्ट हो जाती, इकट्ठी हो जाती है जो हीट है, और वो एनर्जी धीरे धीरे आपको ऊपर की तरफ उठानी होती है ध्यान करते हुए। तो जिन लोगों को ध्यान करना है उनके लिए यह आसन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं आपका जो पेल्विस रीजन है, आपका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो अच्छे से प्रेस होता है। जिन लोगों को यौन संबंधी समस्याएं होती हैं महिलाओं में, पुरुषों में, तो उनके लिए सिद्धासन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। दूसरी चीज़, जब आप इस तरीके से पैरों की पोजीशन ले लेते हैं तो आप आराम से अपनी स्पाइन को सीधा करके बैठ पाते हैं। अगर आपको अभी भी लगता है कि आपकी स्पाइन सीधी नहीं है, आप अच्छे से नहीं बैठ पा रहे हैं, आपकी बैक हंच हो रही है, तो आप इस तरीके से आप फोल्डेबल कुशन ले सकते हैं या फिर आपके घर पे जो भी ब्लैंकेट है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अपने हिप के नीचे आप रख लीजिए, इस तरीके से आप बैठ सकते हैं। कुछ लोगों को होगा कि अगर आप इस तरीके से बैठे हैं तो आपका कोई भी एक नी ऊपर की तरफ आ रहा होगा, एक नी ऊपर की तरफ उठ रहा होगा, तो आप स्टार्टिंग में इस तरीके से अपने हिप के नीचे यूज़ कर सकते हैं ब्लैंकेट को या फिर कुशन को, जो भी मैंने आपको बताया उसको यूज़ करके आप इस तरीके से सिद्धासन के अभ्यास में बैठ सकते हैं। तो सिद्धासन मैंने आपको बताया है कुंडलिनी को जागृत करने में, आपकी प्राणा, आपकी एनर्जी को ऊपर उठाने में, आपकी एनर्जी को बॉडी के अंदर सर्कुलेट करने में, आपकी मेमोरी पावर को इम्प्रूव करने में, जिन लोगों को भूलने की समस्या है, चीज़ों को भूल जाते हैं, मेमोरी बहुत ज़्यादा वीक है, तो उनकी मेमोरी पावर को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही साथ अगर आप अपने कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करना चाहते हैं, आप किसी भी चीज़ पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, आपका मन बहुत ज़्यादा विचलित रहता है, आप अपने मन को एकाग्र करना चाहते हैं, तो अगर आप सिद्धासन में बैठकर ध्यान करते हैं तो आपका जो है कंसंट्रेशन भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होता है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको सिद्धासन यानी कि accomplished pose की प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस करने के बाद आपको क्या करना है, दोनों पैरों को सामने की तरफ एक एक करके स्ट्रेट कर देना होता है। फिर उसके बाद आपको अपने दोनों घुटनों को रिलैक्स करना होता है, आपको एंकल जॉइंट्स और नी जॉइंट्स को इस तरीके से रिलैक्स करना होता है। तो जो इस आसन का फाइनल पोज है उसको पहुंचने में आपको थोड़ा समय लगेगा, जबकि आप मुझे देखेंगे तो आपको काफ़ी ईजी लगेगा, बड़े आराम से कर पाएंगे। बट जब आप इस आसन का अभ्यास करना शुरू करते हैं तो थोड़ी सी परेशानी आएगी, इतना इजी नहीं है जितना देखने में लगता है। और ध्यान रहे कि इस आसन के अभ्यास को करते हुए आपको एकदम से बहुत ज़्यादा पुश नहीं करना है अपने आप को। जो स्टेप मैंने बताया, स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप थ्री, तो उन्हीं स्टेप के साथ पहले आप स्टेप वन के साथ थोड़े समय तक प्रैक्टिस करें। जब आपके नी जॉइंट्स और एंकल जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है तब स्टेप टू की तरफ जाएंगे, फिर धीरे धीरे स्टेप थ्री की तरफ जाएंगे, तब आप फाइनल पोज में आएंगे। तो दोस्तों ये थी जानकारी सिद्धासन accomplished pose के बारे में। मैं आशा करता हूं कि इस जानकारी के साथ आप इस आसन के अभ्यास को अच्छे से कर पाएंगे और ये जो जानकारी हमने आपको दी है सिद्धासन की, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी। तो दोस्तों आप करिए सिद्धासन accomplished pose का अभ्यास। हम आपसे मिलते हैं जल्दी ही अगले अभ्यास में, तब तक के लिए नमस्कार।